हेलो फ्रेंड्स, Rashmi Ki Atrangi Rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ छठ पूजा के पारन दिन का प्रसाद, जो कि ठेकुआ कहा जाता है और बिहार के अंदर बहुत ज़्यादा इस पूजा का चलन है। यूँ तो इंडिया भर में सभी लोग पूजा, इस पूजा को मानते हैं और मनाते भी हैं, लेकिन बिहार में कुछ ज़्यादा ही चलन है। तो चलिए उसको बनाने के लिए क्या सामग्री चाहिए वो मैं आपको बता देती हूँ। ये देखिए, ये इस बाउल से दो बाउल आटा ले लीजिए या 250 ग्राम ले लीजिए वज़न में, और इसी बाउल से पौना बाउल गुड़ है ये, और ये शुद्ध घी है जिसमें मैं पूरा नहीं डालूँगी, और इसी बाउल से नाप कर मैंने पानी रखा है ये देख दिखाने के लिए कि कितना पानी लगेगा। और ये देखिए, ये सौंफ है, सभी जानते हैं सौंफ है, ये मैं बहुत थोड़ा सा डाल रही हूँ, आप इतने आटे में ये पूरा चम्मच भर के डालिएगा। और ये थोड़ा सा नारियल कटा हुआ है जो कि थोड़ा ज़्यादा सूखा हुआ है, इसलिए पीले पीले दिख रहे होंगे आपको। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए, ये दो बाउल आटा था तो एक मैंने डाल के रखा था, और ये दूसरा बाउल ये है, और ये वजन में 250 ग्राम के लगभग है। और इसमें मैं मोयन के लिए ये देसी घी डाल रही हूँ। ये प्रसाद देसी घी से ही बनता है। वैसे तो श्रद्धा हो तो किसी भी चीज़ से बना सकते हैं, लेकिन आमतौर पे लोग कोशिश यही करते हैं कि गाय के घी से बनाया जाए। तो देखिए, ये मोयन हमने मिला दिया आटे में, और ये सौंफ भी मिला रही हूँ, और इसी में ये भी जाएगा। ये सब कुछ हमने मिला लिया है। अब इसमें मैं गुड़ मिलाऊंगी। ये गुड़ और चीनी दोनों से बनता है। बहुत लोग इसको गुड़ से बनाते हैं, कुछ लोग चीनी से बनाते हैं, लेकिन मेन प्रसाद जो है वो गुड़ से ही बनाई जाती है। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये जो गुड़ था उसके अंदर मैंने बहुत लाइट गरम पानी डाला है और ये बिल्कुल पिघल गया। और इसको हमने, ये देखिए, इसको हमने एक छन्नी से छान भी दिया कि जो भी गुड़ में अगर कोई कचरा वगैरह है तो वो साफ हो जाए। और इसको धीरे-धीरे डालना है। और इसमें मोयन मैंने बहुत ज़्यादा नहीं डाला है, क्योंकि जब बहुत ज़्यादा मोयन डालेंगे आप तो ये बिखरने लगेंगे कढ़ाई में, सही से बनेगा नहीं, टूट जाएगा। ये देखिए, थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हमें इसको मिलाना है, एक बार नहीं डालना है।
तो चलिए इसको मिला लेते हैं ढंग से। तो देखिए फ्रेंड्स, ये करीब करीब गूंध गया है बिल्कुल। ये डो हमारा तैयार है। ये बिखरे बिखरे आपको दिख रहे हैं ज़रूर, लेकिन इसको बहुत ज़्यादा टाइट करने के लिए हमें ऐसे करना पड़ता है। धीरे धीरे ये सिमट जाएँगे। और ये देखिए, जितना अच्छा टाइट इसको सानेंगे डो को, उतना ही खास्ता और और कुरकुरा बनेगा आपका। प्रसाद के लिए बना रहे हैं तो कुछ मत डालिए, और अगर खुद के खाने के लिए बना रहे हैं तो इसमें थोड़ी सूजी डाल दीजिए, या अगर आपके पास गेहूँ है तो गेहूँ धो के साफ करके और मिक्सी में थोड़ा चला लीजिए। वैसे समय इसको चलाइए तो बहुत बढ़िया दरदरा बनेगा, जिस समय कि आप बहुत अच्छे से सूखा ना हो गेहूँ, उस समय बहुत अच्छा पिसता है। बस जस्ट सूखने से, मतलब 90% सूख जाए उस समय अगर करेंगे आप, बहुत बढ़िया पिसेगा और इसके लायक। और ज़्यादा कोशिश करें कि मोटा आटा हो, चक्की का आटा पिसा हुआ हो, तो बहुत बढ़िया बनेगा। ये देखिए बिल्कुल रेडी है। अब ये, ये इस तरह से बंध रहा है, ये देखिए। बाय the way आपसे कभी ये गीला हो जाए थोड़ा तो थोड़ा सा आटा और मिला लीजिए, लेकिन साथ-साथ मोयन मिला हुआ आटा होना चाहिए, तभी आपका कुरकुरा और खास्ता बनेगा। तो चलिए आगे की तैयारी करती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये कुछ गोलियाँ मैंने बना ली हैं लोई। सबसे पहले इसके सारे के सारे लोई बन जाएं तो इस तरह से दबा दबा के, और आटे की तरह जैसे आटे का हम लोग डो बनाते हैं उस तरह से ये नहीं बनता, ये हमेशा ही भुरभुरा बनता है क्योंकि टाइट टाइट गूंदना होता है। तो इस तरह से सारी गोलियां हम लोग तैयार कर लेंगे। ये देखिए, और ये आपको दिखा दूं कि ये है सांचा जिसके ऊपर बनाते हैं। तो ये तीन प्रकार का है, इसके पीछे कुछ नहीं है। और इसमें हमने घी लगा दिया है, थोड़ी सी चिकनाई लगा दी है, और इसी के ऊपर हमें बनाना है। तो सबसे पहले तो हमें यही बना लेना है, लोई पूरी कर लेनी है। और इसको, इस सांचे को अगरौटा कहते हैं, बिहार के अंदर अगरौटा के नाम से ये प्रसिद्ध है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी सारी लोई बन गई है। और मैं ये बताना चाहती हूँ कि एक बाउल मैंने पानी लिया था और इसमें गुड़ घोल के रख लिया था। ये देखिए, तो मुझे आधा बाउल भी पानी नहीं लगा है, वन फोर्थ से थोड़ा सा ज़्यादा लगा है, जो कि इधर भी थोड़ा बच गया, तो वन फोर्थ ही मान लीजिए।
250 ग्राम आटे में। तो चलिए अब मैं ये सांचे से ये बनाना चाहती हूँ। तो देखिए, चूँकि ये टाइट होता है तो इसलिए दोनों अंगूठे की सहायता से हमें इस तरह से इधर सहारा देते हुए इधर गोल करते रहेंगे और इधर ये इस तरह से हमें, ये देखिए, ये थोड़ा घुमाना भी पड़ता है। ये देखिए, ये इस तरह से ये तैयार हो गया। ये देखिए, अब मैं दूसरा वाला बनाती हूँ। थोड़ा सा कभी-कभी चपटा भी कर ले करके ये हो जाएगा। ये देखिए, बीच में रख दिया और इस तरह से किनारे से सहारा देते हुए इसको इस तरह से बनाना है। ये देखिए, ये देखिए ये कैसा बना है। फिर मैं एक ये लंबा वाला भी बना के बताती हूँ। ये देखिए, इसको हमें थोड़ा सा हल्का सा यहाँ से दबा देना है और यहाँ रखा और यहीं से शुरू करेंगे हम। ये देखिए, इसको चाहें तो हम पूरा ये लंबा बना सकते हैं और चाहे तो ओवल शेप भी दिया जा सकता है। ये देखिए, ये देखिए, तो मैंने इसको हाफ ही बनाया है, ओवल शेप दे दिया है। बहुत लंबा बनाने से फिर तलने में दिक्कत होती है। ये देखिए, तलने में पलटने में दिक्कत होती है। तो चलिए बाकी भी मैं बना लेती हूँ। और बिना, अगर किसी के पास ये सांचा या अगरौटा नहीं है तो उसके लिए क्या करना है, तो इसको इसमें इस तरह थोड़ा सा हल्का सा हाथ का सहारा देके ये हमने कर लिया है। इस तरह से हल्का सा गोल बना लिया है। ये एक्चुअली टाइट सनते हैं तो बिल्कुल ये फटने लग जाते हैं, जरा जरा सा में फटने लग जाते हैं, संभालना पड़ता है। तो ये देखिए, ये इस तरह से ये किया, ये किया, ये लीजिए ऐसे भी कर दिया। तो ये बिना सांचे के, बिना अगरौटे के इस तरह का बन गया। एक तरीके से मैं और भी आपको बना के बताती हूँ। ये देखिए, थोड़ा सा ये हाथ से इसके किनारे बना लीजिए, इसको संभालना तो पड़ता है। ये देखिए, अब ये पिलर है, पिलर के आगे वाले हिस्से से इस तरह से थोड़ा सा दबाएंगे, बहुत ज़्यादा नहीं दबाएंगे, नहीं तो वहीं से टूट जाएंगे ये। ये देखिए, तो ये बिल्कुल फ्लारी शेप आ जाएगा। ये देखिए कितना खूबसूरत बना है। ये देखिए फ्लारी शेप आ गया है। और एक तरीका और भी है, तरीके तो बहुत सारे हैं, जैसे कि आप इस तरह का, ये देखिए, इस तरह का अगर ये डलिया ले लें, उस पर भी आप इस तरह से कर सकते हैं, लेकिन इसमें ज़रा सावधानी करनी पड़ती है क्योंकि ये दबने लग जाते हैं, ये बहुत ज़्यादा टाइट नहीं होता, तो थोड़ा सा कभी-कभी टूट भी जाता है, इसलिए मैं इस पर नहीं बनाऊंगी। तो ये देखिए, इससे दूसरी तरह से सबसे आसान तरीका, बिल्कुल आसान तरीका, आप इसमें इसको बीच से इस तरह दबा लें और चाहें तो साइड से ये, ये भी आप शेप दे दें अच्छा सा। ये देखिए, एक लाइनिंग नहीं आ रही है, तो ये लीजिए, देखिए सब पूरी लाइनिंग आ गई है। अब इसको आप एक क्रॉस और भी मार दीजिए, ये इस तरह से बहुत खूबसूरत आ जाएगा। ये देखिए, ये देखिए, और ये किनारे फटे हुए ही आते हैं, तभी खास्ते बनेंगे। ये देखिए, तो चलिए अब सारे के सारे मैं बना लेती हूँ, उसके बाद फिर तलने की तैयारी करूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने देसी घी डाल दिया है, अभी तुरंत ये हो जाएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है। और ये देखिए सारे हमने बना लिए हैं, ये करीब 16 पीस हुए हैं 250 ग्राम आटे में। तो चलिए घी गर्म होने देते। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये घी गर्म हो चुका है। अब इसको हमें इस तरह से डालना है, बहुत ज़्यादा गर्म घी में भी नहीं डालना है और बहुत ज़्यादा ठंडा भी ना हो, नहीं तो टाइट हो जाएंगे सब। ये देखिए, अगर आपका घी अगर ज़्यादा गर्म हो गया है तो तुरंत आप गैस बंद कर दीजिए। देखिए, एक बैच अगर हमने निकाल दिया है तो घी बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है। घी में बनाएं या रिफाइंड में बनाएं तो जो भी ऑयल होता है वो बहुत गर्म हो जाता है। तो ऐसी स्थिति में दोबारा डालने से पहले हमें थोड़ा सा तेल को ठंडा कर लेना चाहिए। ये देखिए, ये हमने इसको पलट दिया और अब इसको धीमी आंच पे थोड़ा पक। तो देखिए फ्रेंड्स, ये बिल्कुल गोल्डन गोल्डन हो चुका है बिल्कुल। और इसको बहुत सावधानी से निकालना होता है क्योंकि गरम-गरम में ये टूट जाते हैं। ये देखिए, और इसके किनारे भी कभी-कभी थोड़े बहुत टूट जाते हैं और नारियल भी कभी-कभी निकल आते हैं। ऐसी चीज़ें तो थोड़ी बहुत हो ही जाती हैं। और जैसे कि मैंने कहा कि सेकंड बैच डालने से पहले गैस को बंद करना है ताकि तेल थोड़ा ठंडा हो जाए। तो उसके लिए एक और उपाय है कि 2 चम्मच और घी डाल दीजिए तो अपने आप टेम्परेचर कम हो जाएगा और उसके बाद आप आसानी से बिना गैस बंद किए हुए आप डाल सकते हैं। बस ऐसे ही में आप दूसरा बैच डाल दीजिए। मैंने जानबूझ के कम डाला है, ये देखिए।
ये दूसरा बैच हमारा तैयार होने लगा। इतना ही गर्म आप, आपका तेल होना चाहिए, तेल घी घी। ये देखिए, ये हमने इस बार पांच डाल दिए। ये आसानी से हो जाएगा। और ये धीरे धीरे ही पकते हैं, लो फ्लेम पे ही पकते हैं और थोड़ा टाइम लग जाता है, दस मिनट लग जाता है एक बैच होने में। तो ठीक है, इसको पकने देते हैं। उसका धीरे धीरे इसको पलटना होगा। देखिए अभी बबल्स आने लगे हैं, बहुत धीरे पलटना होता है और लाल करके ही निकालना होता है। जल्दी जल्दी अगर तेज आंच में पकाएंगे तो ये ऊपर से सिके हुए दिखेंगे तो ज़रूर, लेकिन अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो चलिए इसको पकने देते हैं। ये हमारा पारन वाला ठेकुआ बन चुका है। इसके लिए दो तीन चीज़ें कहना चाहती हूँ। सबसे पहली चीज़ ये कि पानी का ख़ास ख्याल रखें, क्योंकि इसमें बहुत कम पानी लगता है। गुड़ में एकदम कम पानी डालें पहले, क्योंकि ज़रूरत पड़ने पे फिर आप पानी या दूध का के छींटे दे सकते हैं। लेकिन अगर ज़्यादा पानी हो गया तो फिर परेशानी होगी। लेकिन उसका भी उपाय हमने आपको बता दिया है कि आटे में थोड़ा सा मोयन डाल के उसको आप कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ ये है कि तेल का टेम्परेचर हमेशा इसका कंट्रोल रखिए, जिससे कि आपके जल ना जाएं ठेकुए। और तीसरी बात यह है कि इसमें मोयन ज़्यादा ना डालें और गुड़ भी अंदाज से ही डालें, बहुत ज़्यादा ना हो जाए। तो फ्रेंड्स, आप भी इसको ट्राई कीजिए और अगर बनाने का तरीका को अगर अच्छा लगता हो मेरा, तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और जैसा भी लगे तो आप मुझे कमेंट में लिख के भेज सकते हैं, ताकि मैं और बेहतर और बेहतर कर सकूं। Thank you.